नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। और आज के इस वीडियो में हम कक्षा 12 का टॉपिक लेकर चल रहे हैं, कक्षीय इलेक्ट्रान की aavriti। देखिए सुन लीजिए दोस्तों कि जो इलेक्ट्रॉन है वो नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, तो प्रति सेकंड चक्रों की जो संख्या है वो ही हम ज्ञात कर रहे हैं, अर्थात हम आवृत्ति ज्ञात कर रहे हैं। देखिए हम जो इससे पहले हमने रिलेशन पढ़ा है कक्षीय इलेक्ट्रॉन की त्रिज्या, कक्षीय इलेक्ट्रॉन का वेग, उन्हीं सूत्रों का प्रयोग करते हुए कक्षीय इलेक्ट्रॉन की आवृत्ति यहां पर हम फाइंड आउट करने वाले हैं। हम एक रिलेशन जानते हैं वेग, तरंगदैर्ध्य और आवृत्ति के मध्य, और उसी रिलेशन से ही हम कक्षीय इलेक्ट्रॉन की आवृत्ति फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए दोस्तों क्या होता है रिलेशन। सबसे पहले हम बात करते हैं, हम जानते हैं, देखिए आप क्या रिलेशन जानते हैं, v बराबर होता है न्यू लैम्डा, जहां जो न्यू है वो आवृत्ति है, लैम्डा तरंगदैर्ध्य और v यहां पर वेग होता है, v यहां पर वेग होता है। ये एक रिलेशन होता है वेग, तरंगदैर्ध्य और आवृत्ति के मध्य। हम यदि इलेक्ट्रॉन की बात करें, एनवी कक्षा में, एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे, एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन के लिए, एनवी कक्षा में चक्कर लगाने वाले इलेक्ट्रॉन के लिए ये जो फॉर्मूला है इसको हम इस तरीके से पुट कर सकते हैं, V N equal to nu N into lambda N, कि एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का वेग, एनवी कक्षा के अंदर इलेक्ट्रॉन की आवृत्ति और एनवी कक्षा के अंदर तरंग दैर्ध्य। अब देखिए दोस्तों, तरंग दैर्ध्य है कि एक पूर्ण चक्कर में तय की गई दूरी, तो जो तरंग दैर्ध्य है जो लैम्डा होती है एक पूर्ण चक्कर में तय की गई दूरी, तो यदि इलेक्ट्रॉन एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहा है और उस एनवी कक्षा की रेडियस यदि आर एन है तो उसकी एक पूर्ण चक्कर में तय की गई जो दूरी है वो आएगी टू पाई आर एन, एक पूर्ण चक्कर में तय की गई दूरी, एक पूर्ण चक्कर में तय दूरी, तो वो है टू पाई आर एन। इसको मैं देता हूं इक्वेशन नंबर एक। तो यहां से हमारे पास में समीकरण एक से क्या रिलेशन निकल कर आ रहा है, V N equal to nu N into में two pi R N nu N. Nवीं कक्षा में electron की जो आवृत्ति है वो वी एन अपॉन में टू पाई आर एन के इक्वल होगी। इसे मैं देता हूं इक्वेशन नंबर दो। अब यहां से वी एन, एनवी कक्षा में electron का वेग, आर एन, एनवी कक्षा में electron की त्रिज्या, इन दोनों की वैल्यू मैं यहां पर पुट कर दूंगा। तो देखिए क्या निकल कर आएगा। हम जानते हैं, हम जानते हैं, देखिए हम एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे electron के लिए वेग का जो फॉर्मूला है वो जानते हैं। एनवी कक्षा में, एनवी कक्षा में electron का वेग, एनवी कक्षा में जो electron है उसका वेग वी एन से पुट करेंगे। देखिए दोस्तों, जो मैं न्यूमेरिकल वैल्यू है, फाइनल जो रिजल्ट होता है 2.1 इंटू टेन द पावर सिक्स, इस फॉर्म में होता है Z by N, Z by N metre प्रति सेकंड वेलोसिटी होती है। इसको मैं देता हूं इक्वेशन नंबर तीन, समीकरण तीन मैंने इसको दे दिया है। ये हमारे पास में आ गया है एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे electron का कक्षीय वेग। इसको उठाकर हम यहां पुट कर देंगे। आर एन की वैल्यू भी मैं आप लोगों के सामने रख देता हूं। एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे, एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे electron का, electron की कक्षीय त्रिज्या, कक्षीय त्रिज्या आर एन बराबर 0.53 एंगस्ट्रॉम, मतलब 10 की घात माइनस दस। देखिए जो ये पहली कक्षा की त्रिज्या भी होती है, इसको हम एनवी कक्षा की त्रिज्या के रूप में भी पुट कर रहे हैं और इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है 0.53 angstrom N square upon Z, N square upon Z के तुल्य होती है। इसको मैं देता हूं समीकरण चार। समीकरण तीन और चार को उठाकर हम समीकरण तीन व चार को समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर दो में रख देंगे, ये हमारे पास में समीकरण दो है, तो क्या निकल कर आएगा देखिए, nu N equal to V N, V N हमारे पास में ये वाली वैल्यू है, मैं रख देता हूं इसको two point one into ten the power six Z by N upon upon two pi R N. तो टू पाई आर एन की जो वैल्यू है वो देखिए यहां से zero point five three into ten the power minus ten N square upon Z, ये हमारे पास में है। जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो न्यू एन है वो समानुपाती हो जाएगा, जेड ऊपर चला जाएगा तो जेड का स्क्वायर, एन नीचे आ जाएगा तो एन का क्यूब। तो ये रिलेशन होता है जेड एन और न्यू एन में। तो यहां से देखिए उपरोक्त से स्पष्ट है कि क्या स्पष्ट है, क्या स्पष्ट है कि जो आवृत्ति है वो परमाणु क्रमांक के वर्ग के समानुपाती होती है और आवृत्ति का मान कक्षा के घन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है उसके कक्षा के क्रमांक के घन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो उपरोक्त से स्पष्ट है कि एनवी कक्षा में एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन की आवृत्ति परमाणु क्रमांक के वर्ग के समानुपाती, परमाणु क्रमांक के वर्ग के समानुपाती, परमाणु क्रमांक के वर्ग के समानुपाती होती है। साथ में देखिए तथा परमाणु क्रमांक के वर्ग के समानुपाती तथा कक्षा के क्रमांक के घन के व्युत्क्रमानुपाती। जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है उस कक्षा के क्रमांक के घन के व्युत्क्रमानुपाती होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो आवृत्ति का जो मान है वो परमाणु क्रमांक के वर्ग के समानुपाती होता है तथा जिस कक्षा में चक्कर लगा रहा है उस कक्षा के घन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो दोस्तों ये थी कक्षीय इलेक्ट्रॉन की आवृत्ति और मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये जो रिलेशन है वो अच्छे से समझ में आया होगा, ये संबंध आसानी से समझ में आया होगा। आज के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।